Hello students, today we will read chapter 2.08 in SST, so come on chapter 2.08 Chapter 2.08 is Means of Transport Means of Transport मतलब परिवहन के साधन परिवहन का मतलब होता है, student जब हमें कहीं बाहर जाना होता है तो हमें किसी विकल की जरुवत होती है तो हम इसे Means of Transport कह सकते हैं या आने जाने के लिए साधन बोल सकते हैं Many times we have to go out of our home बहुत बार हमें घर से बाहर जाना पड़ता है Children have to go to school, children's को बच्चों को school जाना पड़ता है We have to go to our places for work, हमें वर्क करने के लिए भी अलग-अलग places पर जाना पड़ता है We have to go to market to buy things, और हमें market जाना पड़ता है चीज़े खईदे के लिए We have to visit our friends and relatives और कभी-कभी हम क्या करते हैं हमने friends और relatives से मिलने भी जाते हैं Sometime we have to visit other towns और cities, कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें दूसरी शेहरों में और दूसरे कज़गों में भी जाना पड़ता है We have to carry things from one place to another हमें चीज़ों को भी एक जगे से दूसरी जगे ले जाना पड़ता है Businessmen have to send their goods to different places और जो businessmen है उन्हीं भी अपनी जो गुड्स होते हैं अपनी जो सामार होता है वो दूसरी जगे send करना होता है भीजना होता है Clearly we can't go everywhere on food यह clearly पता चलता है कि हम अपने food से सब जगे नहीं जा सकते हम अपने पैगों से सब जगे नहीं जा सकते We can't carry all our things on our head और shoulder हम सारी चीज़ों को अपने sit पर या अपने shoulders पर रखकर कहीं ले जाने सकते We have to take the help of some man, animals और vehicles इसके लिए हमें animals की, vehicles की या man's की जरुरत होती है In other word we have to take the help of some means of transport या अगर हम दूसरे तरीके से कहें तो हमें means of transport या साधनों की जरुरत होती है कि किसके थुरू हम यह सारे work कर सकते हैं Transport is the way or means by which people and goods are moved from place to place Transport एक ऐसा तरीका है जिसकी वज़े से हम लोगों को और सामान को एक जगे से दूसरी जगे भेज सकते हैं प्राप्त कर सकते हैं means of transport can be animals, cars, buses, car, trucks, trucks, trains, ships, aircraft, so on यह means of transport कुछ भी हो सकते हैं, animals भी हो सकते हैं, car, buses, trucks, train, ship, airplane कुछ भी हो सकते हैं अपना जो सामान है यह फिर जो लोग है वो किसी से भी travel कर सकते हैं और सामान को इन में से किसी से भी send कर सकते हैं the means of transport can be through land, water, air और यह जो transport है यह जो परिवहन है यह जमीन से भी हो सकता है यह water के मादन से भी हो सकता है और air से भी हो सकता है now first we read about land transport the early man did not have a settled life जो पहले के लोग थे उनकी जो लाइक थी वो बिल्कुल से लें थी he moved from one place to place वो एक जए से दूसरी जगे move करते रहते थे यानि आते जाते रहते थे he carried all his things with him और वो अपने साथ वो सारी चीज़े अपने साथ ही लेकर आते थे slowly he started taming animals taming animals का मतल़ होता है पालतो जानवर धीर धीर उन्होंने taming animals जो है मैं जानवरों को पालना शुडू किया he started using oxon, dunges, camels, horses etc. to carry him and his things उन्होंने धीर धीर जानवरों को पालना start किया और वो है बेल हैं, डंकीज हैं, कैमल्स हैं, होर्से हैं, इनको पालना उन्होंने शुड़ किया और जो भी उन्हें सामान लाना था या पिर ले जाना था वो इनहीं के उपर रखकर लाते और ले जाते थे जाना सब्सक्राइब करते हिएल रखकर दीरा को तियां में यहीं अरुपैद रखकर यो फिर क्र स्थक्तिर कमें तो यहांकिय फा define अपिर। जिजु हैं उन्हें साइंनिक में यांट किया और य Hampshire और बहु wholly फिर इन्याल अट्राइब कर ना की तो और बैर शुमविंट कर द बुलॉक कार्ड्स उन्होंने बनाई इस तरह से वो कैमेंग्स पर भी ले जाने लगे यह पहिए की वज़े से ही पॉसिबल हो पाया प्रश्च कार्ड्स आर नाउ यूज इन विलिज ओनली अब हैसे जो कार्ड्स है यह तरह विलिजस में यूज होते हैं people use them for traveling and also for carrying these loads people which are traveling के लिए भी इनका यूज करते हैं people in towns and cities use faster means of transport chemical joo hai cities में and towns होते है वह fastest साधन होते हैं इनको यूज करते हैं, they use bicycle, rickshaw, scooter, motorcycle, car, buses, जो towns में रहते हैं, जो cities में रहते हैं, वो सब in transport का यूज करते हैं, इन साध्यों का यूज करते हैं, they are used everywhere, वो इन्हें हर जगे यूज करते हैं, they are used in village also, और ये गाउं में भी use होता है, metro is another popular means of transport, metro जो है, वो means of, दूसरे type का means of transport है, metro can run on level ground, above, और under the level surface, metro एक ऐसे train है, जो जमीन के अंदर भी चल सकती है, जमीन के ऊपर भी चल सकती है, और under the level surface और जमीन के अंदर भी चल सकती है, trains are another form of land transport, train जो है, वो land transport का another form है, why cars, buses and scooters runs on road, train run on track, जो car, bus or scooters होते हैं, वो तो roads पर run करते हैं, रोड पर चलते हैं, पर जो train होती है, वो tracks पर चलती है, they can carry hundreds of passengers and tons of goods, जो train होती है, वो हजारों सैकडों passengers को अपने अंदर लेके जा सकती है, और बहुत सारे सामान को भी अपने अंदर लेके जा सकती है, for shorter distance, we use bicycle, scooter, car, etc. अगर हमें थोड़ी दूरी पर जाना हो, तो हम bicycle, scooter, car का use करते हैं, train are convenient for long distance, जो train होती है, वो लंबे सापर के लिए, या लंबी दूरी के लिए use की जाती है, now water transport, water transport is the cheapest means of transport, जो water transport है, वो सबसे cheapest means of transport है, मतों सबसे सस्ता साधन है जाने आने का, we have to spend lots of money on the laying of road, हम रोड पर जाने के लिए, बहुत साई money है, उसको spend कर देते हैं, उससे गवा देते हैं, खर्श कर देते हैं, और by rail, हम rail से भी जाते हैं, तो वो भी हमें बहुत जादा expensive रहता है, but in water transport, no road, no, or rail is needed, पर जाते हैं, ना तो हम रोड से जाते है है, ना हम rail से, rail की हमें जर्वत होती है, the only thing we need is good waterways and good harbors, बस waterways से जाने हैं, water transport यूज करने के लिए, इसलिए दो ही चीज़े अच्छी होती है, एक तो waterways, मतलब जिस वाटर से हम जा रहे हैं, मतलब वो वाटर का जाने का जो तरीका है, जो रास्ता है, वो अच्छा हो, और good harbors, यानि उसका बंदरगा, अच्छा हो, बंदरगा मतलब होता है, जहाँ शिप पर रुपता है, places of shelter for ship, जहाँ आप शिप रुपते हैं, वो बोलते हैं, उन्हें बंदरगा बोलते हैं, तो वो अच्छा होना चाहिए, we now have ships that can go very fast, अब हमारे पास ऐसे ships हैं, जो बह very heavy and bulky goods, और बहुत ज्यादा heavy और बड़े-बड़े सामानों को ले जाने के लिए, ले जा सकती है, the different kinds of vessels used in water transport are, row boats, sail boat, sail ship and steam ship, water transport के लिए, जो vessels use होते हैं, water transport में जो vessels use होते हैं, क्या के use होते हैं, water transport के लिए, row boats, sail boat, sail ship and steam ship, now come on, air transport, air transport is the fastest mean of transport, air transport जो है वो fastest mean है, मतलब इससे हम बहुत जल्दी ही पहुँच जाते हैं, हमें जहां जाना होता है, aeroplane and helicopter are used in the form of transport, और जो aeroplane and helicopter है, वो air transport के लिए use होते हैं, aeroplane can take us to any part of the world, aeroplane है, उससे हम world के किसी भी पार्ट में जा सकते हैं, they are very fast, यह बहुत fast होते हैं, we can reach even far of place in a few hours, हम बहुत दूर तक कुछ घंटों में ही पहुँच सकते हैं, but air travel is very costly, पर जो air travel होता हमाते जाने का and place जाने का जो है, वो बहुत जादा costly होता है, बहुत जादा महला होता है, only rich people can afford it, तो इसलिए जो rich people जो अमनी लोग होते हैं, वो ही इसे afford कर सकते हैं, different means of transport have brought great change in the world, आज किल बहुत सारे अलग-अलग transport जो हैं, वो यूज होने लगे हैं, और जिस्से की world में बहुत change आया है, man and goods can now he carry it from one place to another in very last time, जो लोग हैं और जो सामान हैं, वो बहुत कम समय में एक जगे से दूसरी जगे पे पहुँच जाता है, the world does not appear to be big now, अब जो world है वो हमें ज़्यादा बड़ा नहीं लगता क्योंकि आयरोप्लेन से हम किसी भी जगे पे बहुत कम समय में पहुँच सकते हैं, no place seem to be too far, और हमें कोई भी जगे ज़्यादा दूर नहीं लगती, the world has become smaller, जो world है वो हमें छोटा लगता है and tread between national and expanded, in fact development has been possible because of means of transport only, मतरब जो world है जो develop हो रहा है वो इसी विज़े से हो रहा है कि हमारे पास world में जाने के लिए अंदर कहीं भी जाने के लिए हमारे पास transport है, हम कितिनी भी दूरी हो हम आराम से जो हमारे ट्रांसपोर्ट है उससे हम आप पहुं सकते हैं, students, so your chapter is finished here, we will send you worksheet of this chapter, you will have to do this work in your SST notebook, bye students,